नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों अपन जो साइंस इंपॉर्टेंट एक हज़ार क्वेश्चंस की सीरीज़ कर रहे थे, इसमें से अब तक आपके चौदह पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं। उन चौदह पार्ट में बायोलॉजी और केमिस्ट्री के सारे सवाल, अभी यहाँ पर जो दो पार्ट आ चुके हैं फिजिक्स के और पार्ट थ्री आप फिजिक्स का रहेगा। टोटल 250 सवाल हैं, इनमें से यहाँ पर 50 सवाल इस वीडियो में और कवर हो जाएंगे जो एक्स्ट्रा फैक्ट सहित हैं। ये बुक्स नहीं है, स्मार्ट बुक है। यदि आपने इसके प्रीवियस पार्ट देखे तो आपको पता होगा। वैसे ये टोटल चार हज़ार क्वेश्चन के स्मार्ट बुक है जो टेक्स्ट बुक और एच एन पब्लिकेशन की तरफ से पब्लिश की गई है। तो ये चार हज़ार क्वेश्चन में से हज़ार के आसपास साइंस के सवाल हैं जो आपकी सीरीज वाइज यहाँ पर कंप्लीट हो रहे हैं और इसकी प्लेलिस्ट अलग से बनाई गई है, वो आप देख सकते हो। बाकी टोटल चार हज़ार क्वेश्चन है इस स्मार्ट बुक के। आप ये पूरी बुक्स बाई करना चाहते हो तो बेस्ट बाई लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अमेजन से आप इसको फिजिकल बुक्स के रूप में बाई कर सकते हो। ये स्मार्ट बुक क्यों है? क्योंकि प्रत्येक क्वेश्चन का इसमें टीटी दिया रहता है, नहीं उस सवाल को आप कितने सेकंड के भीतर आंसर देना होगा। स्मार्ट आंसर की रहती है जो लाखों कैंडिडेट mock test लगाते हैं टेक्स्ट बुक पर, उन सभी के डाटा के आधार पर एक्स्ट्रा फैक्ट सही सॉल्यूशन रहता है। चैप्टर वाइज आप फ्री वीडियो देख सकते हो, यहाँ पर जो रहता है इनका क्यू आर कोड। तो इससे पहले आपके फिजिक्स के लेवल वन के सारे सवाल 111 के आसपास सवाल थे, वो कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पर लेवल टू के सवाल कंटिन्यू हो रहे हैं। टोटल तीन लेवल के प्रत्येक चैप्टर में यहाँ पर रहते हैं जो उनकी डिफिकल्टी लेवल के अकॉर्डिंग बनाए गए सवाल। तो लेवल टू के यहाँ पर पचास सवाल इस वीडियो में देखने वाले हैं। आने वाले ग्रुप डी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल हैं, टेंथ लेवल के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हैं। इसमें काफ़ी न्यूमेरिकल के सवाल भी इस वीडियो में रहने वाले हैं, तो बने रहेगा क्योंकि आपकी फिजिक्स में न्यूमेरिकल के सवाल ग्रुप डी में तीन से चार सवाल तो हंड्रेड परसेंट पूछे ही जाएंगे जो प्रीवियस भी पूछे गए थे। तो यहाँ पर आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप अभी तक प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, ग्रुप डी वगैरह एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो एग्जाम में आपके टाइम मैनेजमेंट के कारण सवाल है वो मिस हो सकते हैं। तो डेली प्रैक्टिस कीजिएगा, mock test लगेगा, पता चलेगा कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है, समय रहते उसको आप बूस्ट कर सकते हो। टेक्स्ट बुक पर जो Yearly Testbook Pass है, फ्लैश सेल के तहत आप TTGK का Coupon Code यूज़ करेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव रुपये का यहाँ पर डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो इस डील को ग्रैब कर सकते हो। टेक्स्ट बुक ऐप और वेबसाइट दोनों पर ये ऑफर आपको मिल जाएगा। इसमें सेम एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित mock test रहते हैं जो जरूर प्रैक्टिस आपको डेली करनी होगी। तो चलिए यहाँ पर कंटिन्यू कर लेते हैं। पार्ट पंद्रह में लेवल टू का पहला सवाल यहाँ पर देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अवतल दर्पण का उपयोग नहीं है? अवतल दर्पण के काफ़ी उपयोग है, जिसमें से एक उपयोग कौन सा नहीं है? तो पीछे देखने वाला दर्पण, जो साइड मिरर रहता है गाड़ियों में, पीछे देखने वाला, उस दर्पण की क्या विशेषता रहती है कि पूरा का पूरा एक छोटा सा इतना सा दर्पण और पूरी की पूरी आपको गाड़ी दिख रही है एक छोटी सी इमेज के रूप में, तो वो उत्तल दर्पण होता है। उत्तल दर्पण का कार्य ही वो होता है कि छोटी इमेज बना दें और आपको पूरी की पूरी दिख जाए। अवतल दर्पण कार्य इसके विपरीत होता है, वो थोड़ा वस्तु को आवर्तित करता है। तो आवर्तित वस्तु है वो आपको कहाँ पर काम आएगी? आप शेविंग करेंगे तो आपको बड़ी दिखेगी, जो भी आपके फेस है वो सही रूप से दिखेगा, आवर्तित दिखेगा, बड़ा दिखेगा, तभी आप आसानी से कर पाएंगे। गाड़ियों के हेडलाइट में, टॉर्च में अवतल दर्पण एक अभिसारी दर्पण है, केंद्र करता है, तो लंबी दूरी पर जो रोशनी जाने के लिए एक बिंदु पर प्रकाश को केंद्र करना होगा और फैला देगा। उत्तल दर्पण है वो अपसारी है, जो प्रकाश को फैलाएगा तो उतनी दूरी तक रोशनी नहीं जा पाएगी। तो टॉर्च में, हेडलाइट्स में, शेविंग दर्पण के रूप में यहाँ पर अवतल दर्पण है, जो कॉनकेव मिरर है उसका उपयोग किया जाता है। पीछे देखने वाला कॉन्वेक्स मिरर रहता है जो गाड़ियों में साइड मिरर आप कह सकते हो। नेक्स्ट वाले यहाँ पर तो ये साथ साथ आपके स्मार्ट आंसर की भी है। और टीटी देखिएगा, इस सवाल को आपको 35 सेकंड के भीतर न्यूमेरिकल का आंसर देना होगा। ठहराव की अवस्था से शुरू होने वाली ट्रेन 5 मिनट में 90 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ लेती है, ये मानते हुए कि त्वरण एक समान है, त्वरण चेंज नहीं हो रहा है, तो इस दौरान ट्रेन के द्वारा तय की गई दूरी क्या है। भाई आपको दूरी ज्ञात करनी है, तो दे क्या रखा है, ठहराव की अवस्था में, यानी यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी u बराबर शून्य दे दिया है। गति के आपने काफ़ी समीकरण पढ़े होंगे। पहला समीकरण है v बराबर u प्लस ए टी, जो तीन समीकरण है। दूसरा में उसकी विस्थापन s बराबर u t plus half A t square रहता है। आपको ज्ञात क्या करना वो देखना, दिया गया है ठहराव की अवस्था यानी जो शुरुआत में उसकी वेग है वो जीरो होगा, ठहरी हुई वस्तु है, जो इनिशियल वेलोसिटी जो u से डिनोट करते हैं, अंतिम वेग को v से डिनोट किया जाता है, तो u आपके जीरो मीटर पर सेकंड रहा होगा। और ये पाँच मिनट में नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ लेती है। तो t आपको दे रखा है वो पाँच मिनट दे रखा है और पाँच मिनट है, इसको आपको घंटे में बदलना होगा। ये किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है ना, तो इसको आपको यू को मैं जीरो किलोमीटर प्रति घंटा भी मान सकता हूँ, मीटर पर सेकंड जीरो तो जीरो ही रहेगा, कोई भी यूनिट हो। और पाँच मिनट को आपको घंटा में बदलना है तो आप किसका भाग देंगे, साठ का भाग देंगे पाँच में, जो कि एक बटा बारह घंटे आ जाएगा। तो टी बराबर एक बटा बारह घंटे आपको दे दिया है। त्वरण यहाँ पर है वो अभी एक समान है, है कितना पता नहीं, ए बराबर जो भी है फिक्स रहने वाला है। तो सबसे पहले मैं त्वरण निकाल दूंगा, उसके बाद अपन ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी निकाल देंगे। तो त्वरण निकालने के लिए मैं गति का पहला समीकरण प्रयोग ले सकता हूँ, या फिर आप डायरेक्टली त्वरण इस प्रकार निकाल सकते हो। त्वरण होता है क्या, वेग में परिवर्तन की दर ही त्वरण है, यानी अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग बटा समय होता है। अंतिम वेग आपको है वो दिया गया है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ देती है, जो अंतिम वेग है v है वो नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा है, माइनस प्रारंभिक वेग जीरो है, नब्बे माइनस जीरो बटा टी कितना है, एक बटा बारह आपने किया, यानी आप कहेंगे ये हो जाएगा ए बराबर नब्बे गुणा बारह, क्योंकि बारह ऊपर आया तो नब्बे से गुणा हो जाएगा। तो इसको आप कह सकते हो एक हज़ार अस्सी है क्या, ए है तो एक हज़ार अस्सी हो जाएगा किलोमीटर पर घंटा स्क्वायर। लेकिन आपको त्वरण थोड़ा ही चाहिए, आपको चाहिए दूरी, जो s की वैल्यू चाहिए। S बराबर U T plus half A T square है। अब u आपको जीरो दे रखा है तो जीरो के साथ आप t का एक बटा बारह का गुणा करेंगे वो भी जीरो हो जाएगा, ये वैल्यू जीरो। हाफ a आपको दे रखा है एक हज़ार अस्सी जो निकाला है, टी स्क्वायर यानी एक बटा बारह गुणा एक बटा बारह यानी एक बटा एक सौ चौवालीस हो जाएगा। अब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो तीन पॉइंट पिचहत्तर क्या आ गया, किलोमीटर आ गया। दूरी है ना तीन पॉइंट पिचहत्तर किलोमीटर आंसर है ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी। विकल्प डी करेक्ट है। एक सौ तेरह का डी करेक्ट किया है वो अट्ठानवे फीसदी कैंडिडेट ने किया है और दो परसेंटेज ने इसको स्किप किया होगा और ये स्किप वाला है। अगला सवाल देखते हैं, किसी पिंड के संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? संवेग परिवर्तन की दर है, अब संवेग होता है पी और इसके परिवर्तन की दर है जो टी रहेगी। अब पी होता क्या है? पी यानी द्रव्यमान गुणा वेग, संवेग में परिवर्तन यानी एक तरीके से वेग में परिवर्तन होगा और वेग में परिवर्तन की दर होती है त्वरण, तो एम ए हो जाएगा। तो एम ए है वो संवेग में परिवर्तन की दर यानी एम ए बराबर एफ होता है, तो एफ यानी परिणामी बल हो जाएगा। ऑप्शन सी करेक्ट एक सौ चौदह का। गैल्वेनोमीटर क्या मापता है? बार बार बताया है गैल्वेनोमीटर है छोटी विद्युत धारा माप लेगा, यानी परिपथ में सर्किट में विद्युत धारा चल भी रही है या फिर नहीं भी चल रही है वो पता लगाएगा। गैल्वेनोमीटर एक सौ पंद्रह का डी किया है। एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए उपयोग किया जाने वाला उपकरण को क्या कहते हैं? एसी को डीसी में बदलना है। जब क्या होता है, बहुत बार आप चार्जर करते हो, फ़ोन चार्ज वगैरह, तो चार्जर में कौन सा करंट चाहिए? तो ये जो आपका फ़ोन वगैरह है डीसी से चार्ज होता है। तो चार्जर क्या करेगा, जो एसी करंट लेगा, हमारे घरों में एसी धारा आती है, उसको क्या डीसी में कन्वर्ट करेगा। तो एक तरीके से चार्जर में भी क्या काम आ रहा है, रेक्टिफायर के रूप में कार्य कर रहा है। ऐसे काफ़ी उपकरण रहते हैं ज़्यादातर डीसी में चलते हैं, तो उसमें ऑलरेडी रेक्टिफायर लगा रहता है, दिष्टकारी लगा रहता है, तो रेक्टिफायर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका उल्टा है, आपने सुना होगा इन्वर्टर। इन्वर्टर है क्या करता है, बैकअप के रूप में आप एक बैटरी रखते हो, जब भी पावर सप्लाई चली जाए तो बैटरी है। अब बैटरी से क्या होगा, आपको पावर तो मिलेगा लेकिन वो डीसी के रूप में मिलेगा। आपको घर के उपकरण है वो, यानी एक तरीके से घर में जो सप्लाई रहती है वो एसी पर काम चल रहा है आपका, तो एसी वाली सप्लाई आपको चाहिए तो डीसी से एसी में कन्वर्ट करना है, एसी को डीसी में नहीं, डीसी से एसी में। उस केस में आपको चाहिए इन्वर्टर। तो वो इन्वर्टर होता है जो दिष्ट कार्य के रेक्टिफायर के उल्टा रहता है इन्वर्टर। इन्वर्टर कार्य करता है डीसी को एसी में बदलने का। अगला सवाल देखते हैं, एक सौ सोलह का बी करेक्ट किया है तिरासी परसेंटेज ने, दो प्रतिशत ने छोड़ा है। आपकी क्या स्थिति है, बाकी ने रॉन्ग किया होगा। नेक्स्ट सवाल यहाँ पर, निम्न में से किसकी फ्रीक्वेंसी सर्वाधिक है? फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ दोनों के व्युत्क्रमानुपाती होती है, यानी तरंग दैर्ध्य है ना, तरंग दैर्ध्य और ये आपकी इन्वर्सली होती हैं, व्युत्क्रमानुपाती होती हैं आवृत्ति की। अब यहाँ पर आवृत्ति किसकी सर्वाधिक है, जिसकी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक है उसकी आवृत्ति सबसे कम होगी। तो जो भी आपने स्पेक्ट्रम पूरा पढ़ा होगा विद्युत चुंबकीय तरंगों का, यानी जो गामा किरणें होती है ना, गामा किरणें, उनकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होती है, गामा रे। गामा रे के बाद एक्सरे की बारी आ जाती है, एक्सरे की फ्रीक्वेंसी गामा रे के बाद, ये मैं बता रहा हूँ आवर्ती तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है गामा की, उल्टा होता है। एक्सरे के बाद आ जाती है आपकी यूवी की, जो आप पराबैंगनी बोलते हो। यूवी के बाद आपके जो विजिबल वाली लाइट है, ठीक है, विजिबल वाली, उसके बाद इंफ्रारेड है जो अवरक्त है, और उसके बाद माइक्रो है, माइक्रो के बाद रेडियो है। यानी रेडियो वेव है ना वो सबसे कम आवृत्ति की तरंगे हैं, या फिर मैं उल्टा बोलूँ रेडियो वेव की वेवलेंथ सबसे अधिक होती है। तो गामा, एक तरफ गामा वेव, एक तरफ है रेडियो वेव, यानी गामा वेव है इसकी वेवलेंथ सबसे कम या फिर आवृत्ति सबसे अधिक होती है, और रेडियो वेव है इसकी वेवलेंथ सबसे अधिक या फिर आवृत्ति सबसे कम होती है। आपको आवृत्ति सबसे अधिक चाहिए फ्रीक्वेंसी, वो गामा की रहेगी, ऑप्शन ए यानी करेक्ट हो जाएगा। 117 का ये 94% कैंडिडेट ने किया है। किसी वस्तु की स्थिति या विन्यास पर आधारित ऊर्जा को क्या कहा जाता है? किसी वस्तु की स्थिति है वो एक स्तर पर है, विन्यास पर आधारित है, स्थिति पर आधारित ऊर्जा है, स्थितिज ऊर्जा है, पोटेंशियल एनर्जी है, वो एम जी एच है, ठीक है। गति कर रही तो गतिज ऊर्जा हो जाएगी। 118 का ये इजी सवाल। कौन सा एक गैर संपर्क बल है? 119, कौन सा एक गैर संपर्क बल है? गैर संपर्क, जैसे संपर्क बल की बात करें, घर्षण बल है, घर्षण बल में क्या होता है? संपर्क होता है, यांत्रिक बल हो गया, तो ये बल संपर्क बल में क्या होता है? तब कार्य करता है जब दो से अधिक वस्तुएं हैं उनके बीच में फिजिकली भौतिक संपर्क होता है, जैसे घर्षण बल वगैरह। गैर संपर्क में उसका भौतिक संपर्क नहीं होता है, जैसे विद्युत स्थैतिक बल है, चुंबकीय बल है, गुरुत्वाकर्षण बल है, ये सभी गैर संपर्क वाले हैं। उपरोक्त सभी आप कहेंगे तीनों ही गैर संपर्क वाले हैं। 119 का डी क्या है सभी ने। एसी में धारा की दिशा और परिणाम बदलते हैं। एसी करंट होती है ना प्रत्यावर्ती धारा, उसमें धारा की दिशा और जो परिणाम है वो किस रूप से बदलेंगे? आवधिक रूप से। आवधिक इंग्लिश में बोले तो पीरियोडिक, एक तरीके से आवर्ती हो रही है, पीरियोडिक हो रही है। आवधिक पीरियोडिक का मतलब है वैल्यू जो रिपीट हो रही है एक रेगुलर इंटरवल के बाद, जैसे 5 सेकंड में वो वैल्यू दोबारा रिपीट हो रही है, एक रेगुलर इंटरवल के बाद जो भी रिपीट्स वैल्यू करे वो पीरियोडिक के अंतर्गत आएगा, आवधिक के अंतर्गत आएगा। यानी वो एसी है, एसी में धारा एक निश्चित समय के बाद रिपीट हो रही है और परिणाम है वो बदल रहे हैं आवधिक रूप से। तो 120 का बी करेक्ट है और 43% कैंडिडेट ने किया है, यानी थोड़ा अलग टाइप से सवाल था, 29% ने इसको स्किप किया है, बाकी ने गलत किया है। गुरुत्वीय त्वरण कहाँ पर अधिक होता है? याद रखिएगा, काफी बार एग्जाम में सवाल आता है, सभी इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पर मिल रहे हैं आपको। गुरुत्वीय त्वरण कहाँ पर, जो पोल है, ध्रुव है, ध्रुव पर अधिकतम रहता है गुरुत्वीय त्वरण, और जो विषुवत रेखा है वहां पर गुरुत्वीय त्वरण क्या होता है? न्यूनतम रहता है, ये याद रखिएगा। कूलाम का नियम क्या कहता है? 33 सेकंड के भीतर आंसर करना टीटीएस का। कूलाम का नियम इजी सवाल यहाँ पर पूछ लिया। जैसे कूलाम नियम, जब आवेश दो आवेश, जैसे मैं मान लूँ तो क्यू वन और क्यू टू आवेश है, दो आवेश कण है, एक दूसरे से आर दूरी पर है, ठीक है, आर डिस्टेंस पर एक दूसरे से है, तो उनके बीच जो स्थिर विद्युत बल रहेगा ना, उन आवेशों के गुणनफल के समानुपाती, यानी जो स्थिर विद्युत बल है उनके गुणनफल के क्या होगा, समानुपाती होगा, लेकिन बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती आर स्क्वायर के व्युत्क्रम व्युत्क्रमानुपाती रहेगा, जो इनके मध्य विद्युत स्थितिक बल रहेगा। तो ये बता रहा दो बिंदु आवेशों के बीच आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का परिणाम दो आवेशों के गुणनफल के समानुपाती कहाँ पर है, आवेशों को समानुपाती उनके बीच की दूरी के वर्ग, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा 112 का, तो तिहत्तर फीसदी कैंडिडेट ने किया। वायुमंडल में मौजूद आर्द्रता को मापने के लिए आर्द्रता है हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर क्या करता है, सापेक्ष घनत्व तो रहता है लिक्विड का, आर्द्रता हाइग्रोमीटर 123 का सी करेक्ट है, 123 का सी किया है सभी कैंडिडेट ने। नेक्स्ट सवाल, 500 मीटर पर सेकंड पर यात्रा कर रही 0.1 मीटर की वेवलेंथ है तरंग दैर्ध्य वाली तरंग की आवृत्ति क्या होगी। अब यहाँ पर वेग दे रखा है और लैम्डा दे रखा है तरंग दैर्ध्य और इसकी फ्रीक्वेंसी पूछा है, तो आपको पता होगा जो फ्रीक्वेंसी है म्यू है वो we upon lambda के इक्वल होती है, एंड जो फ्रीक्वेंसी है वो वेग बटा तरंग दैर्ध्य। वेग कितना दे रखा है 500 मीटर पर सेकंड और वेवलेंथ कितनी है 0.1 मीटर। याद रखिएगा एक सिस्टम में हो मीटर पर सेकंड मीटर में है। इसको आप हल करना है तो ऊपर नीचे में 10 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये एक हो जाएगा और ये हो जाएगा 5000, पाँच हज़ार बट्टा एक बराबर पाँच हज़ार हर्ट्स रहती है फ्रीक्वेंसी की जो इकाई है, तो पाँच हज़ार हर्ट्स एक सौ चौबीस का डी करेक्ट दे रखा है। नेक्स्ट सवाल, सघन माध्यम में प्रकाश किरणों के झुकने को क्या कहा जाता है। विरल और जो डेंस सघन माध्यम है, सघन विरल से सघन में आ रही तो कहीं ना कहीं वहां पर अपवर्तन हो रहा है, अभिलंब की ओर झुक रही है। 125 का सी करेक्ट हो रहा है। नेक्स्ट सवाल, वजन की ऐसा यूनिट पूछिए, द्रव्यमान की नहीं वजन की पूछिए। वजन एक तरीके से क्या होता है, वेट होता है, वो एम जी के इक्वल होता है, डब्ल्यू बराबर M G, M G M में एक तरीके से बल की बात हो रही है, न्यूटन की बात हो रही है, तो बल ही एक तरीके से वेट है। सी करेक्ट है इसका आंसर। ग्यारह सेकंड के भीतर आंसर करना, 126 का सी किया है सत्तासी परसेंटेज कैंडिडेट ने। बांध में जमा पानी में कौन सी ऊर्जा होती है, बांध के अंदर पानी क्या है, जमा है, तो आप कहेंगे इजी सवाल है, स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी, बी करेक्ट है। जड़ता के समानुपाती होती है, जड़ता है, जड़त्व है, वो द्रव्यमान के समानुपाती होता है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। जड़ता है, अब जड़त्व होता क्या है, अब कोई भी ऑब्जेक्ट हो वो अपनी स्थिति में बना रहना चाहता है, यानी गतिशील है तो गतिशील, स्थिर है तो स्थिर, जब तक उस पर बाह्य बल न हो तो जड़त्व क्या करता है, उसकी जो स्थिति है उसके परिवर्तन का प्रतिरोध करता है, गति में परिवर्तन का प्रतिरोध करता है जड़त्व। तो द्रव्यमान के ये समानुपाती होता है, द्रव्यमान का ही एक गुण होता है और बदल नहीं सकता है। और बाकी बात करूँ इसका आंसर है द्रव्यमान ऑप्शन ए 128 का है, वो बानवे फीसदी कैंडिडेट ने करेक्ट किया है। अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट का तापमान सेल्सियस और केल्विन में कितना होगा, सेल्सियस और केल्विन दोनों में पूछ लिया है। 68 फ़ारेनहाइट को सबसे पहले आपको फॉर्मूला मैंने बताया है, एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर सी बटा पाँच। जो भी वैल्यू दे रखी है वो एफ दे रखी तो एफ रखिएगा, सी दे रखी तो सी दे रखिएगा। तो एफ आपको अड़सठ दे रखा है तो अड़सठ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर सी बटा पाँच करेंगे आप, तो ये कितना हो गया, अड़सठ माइनस बत्तीस बराबर आपके छः तीन छत्तीस बटा नौ।
तो छत्तीस बटा नौ को आप क्या कह सकते हो, चार कह सकते हो, चार बराबर सी बटा पाँच यानी सी बराबर बीस डिग्री सेंटीग्रेड आ गया। सी की वैल्यू कितनी आ गई, बीस आ गई। आप कहेंगे बीस तो तीन विकल्प में है, तो आपको चाहिए अब सेंटीग्रेड को केल्विन में, तो केल्विन को सेंटीग्रेड में बदलना है तो माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह करना होगा, लेकिन सेंटीग्रेड को सी के प्लस होता है, सेंटीग्रेड से केल्विन में जाना है तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह ऐड करना पड़ेगा। तो बीस के साथ आप दो सौ तिहत्तर ऐड करेंगे तो दो सौ तिरानवे पॉइंट पंद्रह यानी बीस, और ये ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा एक सौ उनतीस का, सॉरी दो सौ तिहत्तर है ना, दो सौ तिरानवे ना कि तीन सौ तिरानवे, तो ऑप्शन डी यहाँ पर दे रखा है। अगला सवाल लिखते हैं, सर्च लाइट का परावर्तक क्या होता है? सर्च लाइट का परावर्तक क्या होता है? अब सर्च लाइट रहती है उसका परावर्तक मैंने ऊपर बताया है, लाइट में अवतल दर्पण ही होगा क्योंकि वो एक केंद्र की ओर बिंब को फेंकेगा, यानी ज़्यादा दूरी तक ट्रेवल कर पाएगा प्रकाश। अवतल दर्पण करेक्ट है एक सौ तीस का बी। नेक्स्ट सवाल, जब किसी तरल पदार्थ पर दबाव डाला जाता है तो दबाव परिवर्तन बिना किसी नुकसान के द्रव के प्रत्येक भाग में संचलित होता है, निम्नलिखित में से कौन सा नियम? पास्कल के नियम की बात हो रही है। जब आपने देखा होगा हाइड्रोलिक जो प्रेशर का हाइड्रोलिक लिफ्ट हो गया, जो भी हाइड्रोलिक मशीन है उसमें पास्कल, पास्कल का नियम काम करता है। प्रीवियस दो पार्ट में ये बता चुका हूँ, बार बार पास्कल के नियम से यहाँ पर सवाल आ रहा है। तो पास्कल का नियम क्या कहता है, कोई भी लिक्विड है उस पर आप दबाव डालेंगे तो वो क्या होगा, द्रव जो लिक्विड है प्रत्येक, प्रत्येक भाग में वो दबाव संचित होगा। जैसे कि आपने यहाँ पर एक, मैं मान लेता हूँ यहाँ पर आपने दबाव डाला, इसका एरिया ए हो और वो सेम एक बड़ा पिस्टन है, ये दोबारा एरिया इसका बड़ा हो जाएगा, ए टू हो जाएगा। तो ये दबाव है ना, प्रेशर है, ये यहाँ पर बिल्कुल गुणनफल रहेगा एरिया के। जितना ज़्यादा एरिया है उतना ही ज़्यादा आपको फोर्स है वो मिलने वाला है। यानी जो इसका फोर्स है यानी आप कहेंगे बल है जो सेकेंड सोर्स की ओर लग रहा है, एक पिस्टन में इस प्रकार कार्य करेगा। ये आपका पिस्टन मान लिया, तो यहाँ पर आप प्रेशर दे रहे हो, पूरा लिक्विड भरा हुआ है, तो इधर आपको कम दबाव प्रेशर की आवश्यकता रहेगी। प्रेशर तो इक्वल रहेगा दोनों और है फोर्स, लेकिन फोर्स अलग अलग रहेगा। इसका प्रेशर है दाब इक्वल रहेगा पी वन और जो भी है पी, और फोर्स एफ वन एफ टू है। तो यहाँ पर जो फोर्स रहेगा ना वो इसके एरिया के गुणनफल रहेगा। जितना ज़्यादा एरिया उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा, क्योंकि जो दाब है प्रत्येक हिस्से में समान रूप से संचरित हो रहा है, दाब इक्वल है, फोर्स एरिया के गुणनफल के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर ज़्यादा फोर्स लगेगा, जो भी ऑब्जेक्ट उठाना हो आप उठा सकते हो। पास्कल के नियम के अकॉर्डिंग हाइड्रोलिक वगैरह में ये काम आता है। ऑप्शन सी करेक्ट एक सौ इकतीस का। इनमें किसकी आवृत्ति सबसे अधिक है? अभी मैंने ऊपर ये सवाल आ चुका है। आवृत्ति पूछिए तो गामा की हो जाएगी, बाकी वेवलेंथ पूछे तो रेडियो की हो जाएगी।
तो गामा करेक्ट 132 का ही। नेक्स्ट सवाल, आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? आर्किमिडीज का नियम है तो ये परिवर्तन का नियम है। परवर्त परिवर्तन यानी इसका मतलब है फ्लोटिंग, आप कह सकते हो इंग्लिश में। फ्लोट होती है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, आप बोट वगैरह है, पानी में फ्लोट क्यों होती है? क्योंकि वहाँ पर आर्किमिडीज का नियम काम कर रहा है। आर्किमिडीज का नियम बताता है कोई भी ऑब्जेक्ट है, आप उसको पानी में आंशिक या पूर्णतः डुबाएंगे ना तो उसके ऊपर एक बल लगता है, उत्प्लावन बल, वो उसका वैल्यू किसके इक्वल रहेगी? जो ऑब्जेक्ट अपने पानी को जितने उसका विस्थापित तरल का वजन है उसके इक्वल वो उत्प्लावन बल रहेगा, उसी के कारण वो फ्लोट होती। तो लॉ ऑफ फ्लोटेशन कह सकते हो, ऑप्शन डी करेक्ट है 133 का। नेक्स्ट सवाल, यदि कोई एजेंट डब्ल्यू को समय टी में करता है तो शक्ति क्या है? शक्ति कार्य करने की दर ही तो शक्ति है, डब्ल्यू अपॉन टी हो जाएगा कार्य करने की दर, शक्ति 134 का ए। निम्नलिखित में से किसे क्यूसेक में मापा जाता है? अब क्यूसेक का पूछा है तो क्यूसेक का मतलब है क्यूबिक फीट पर सेकेंड हो रहा है। क्यूबिक फीट पर सेकेंड, पर सेकेंड में कितना क्यूबिक फीट पानी, जल, तो जल की प्रवाह दर आप कहेंगे उसको क्यूसेक में मापा जाता है। 135 का डी है, जो प्रवाह दर रहती है वो क्यूसेक यानी क्यूबिक फीट प्रति सेकेंड, प्रवाह दर से तात्पर्य जो भी लिक्विड है वो कितनी मात्रा है पर यूनिट समय पर प्रवाह करता है। जैसे एक क्यूसेक में अट्ठाईस पॉइंट तीन एक सात लीटर प्रति सेकंड प्रवाह होगा, लीटर पर सेकेंड, ये एक क्यूसेक की वैल्यू है। क्यूसेक का मतलब क्यूबिक फीट पर सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट वाले यहाँ पर वायु गति दर्शन यंत्र का उपयोग किसको मेजर करने के लिए किया जाता है? वायु गति दर्शन इंग्लिश में बोले तो विंड वैन हो जाएगा। तो ये जो दर्शन वैन है, वायु गति दर्शन विंड वैन है, इसको माप, किसको मापेगा? वायु की दिशा को, डायरेक्शन को मेजर करेगा ये। तो पर ये वायु की दिशा है, वायु गति दर्शन यंत्र वायु की दिशा को मापते हैं। नेक्स्ट वाले यहाँ पर 136 का सी करेक्ट किया है सभी कैंडिडेट। निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? अब अदिश राशि इससे पहले भी बता चुका हूँ, दाब है। दाब एक तरीके से आपकी अदिश राशि है। त्वरण, वेग, बल ये सदिश है। 137 का सी करेक्ट है। दाब जो रहता है आ, किसी वस्तु के प्रति के क्षेत्र पर करने वाला और एक अदिश राशि आप कहेंगे जो बल बटा क्षेत्रफल रहता है। कोई भी वस्तु है उसके प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाला जो बल है वही दाब है और ये अदिश राशि है। हमेशा सतह की दिशा में लंबवत कार्य करता है, दिशा कोई दिशाहीन आप कहेंगे। तो वेग, त्वरण, बल सभी सदिश है क्योंकि उनके पास दिशा के साथ साथ परिमाण रहता है। नेक्स्ट वाला देखते हैं, एक विद्युत जनित्र है, डायनामो है। अब जनरेटर क्या करेगा, जो यांत्रिक ऊर्जा है उसको विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करेगा, यानी विद्युत मोटर का उल्टा करता है। विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा है वो यांत्रिक ऊर्जा ऊर्जा में बदलती है और जो विद्युत जनित्र है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, 138 का डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वाले एक औसत वयस्क का ऑडिबल है, 20 से बीस हज़ार हर्ट्स हो जाएगा। एक बिंदु है जिस पर एक वस्तु का पूरा भार कार्य करता है, तो वस्तु का कैसा बिंदु है? गुरुत्वाकर्षण केंद्र है वो बिंदु जहां पर वस्तु का पूरा भार है वो केंद्रित रहता है। 140 का बी नब्बे परसेंटेज कैंडिडेट ने तीन ने छोड़ा, बाकी ने सात ने गलत किया होगा। तो कोई भी वस्तु है उसका वस्तु का पूरा भार केंद्रित रहता है वो गुरुत्वाकर्षण केंद्र है, वही उसका बिंदु हो जाएगा। एक ट्रांसफार्मर के सिद्धांत पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर है वो अन्योन्य प्रेरण पर कार्य करता है। अब अन्योन्य प्रेरण या फिर म्यूचुअल इंडक्शन आप बोलेंगे या परस्पर प्रेरण आप बोल सकते हो। म्यूचुअल इंडक्टेंस क्या होता है, तो अब देखिए प्रेरण होता क्या है। म्यूचुअल इंडक्टेंस का मतलब ये, जैसे दो कोयल में मान लेता हूँ, एक कोयल ये वाली स्प्रिंग के रूप में जो कोयल रहती है, एक कोयल यहाँ पर है, इसके पास में दूसरी कोई कोयल है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस कोयल में करंट कर रहा हूँ फ्लो, क्या करंट फ्लो कर रहा हूँ, करंट यहाँ पर चल रहा है, तो करंट से होगा क्या, इसके चारों ओर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। अब ये विद्युत क्षेत्र है, इस पास वाली कोयल में क्या करेगा, धारा को बना देगा। क्या इसमें धारा हो जाएगी, कैसे, वही विद्युत क्षेत्र है, यहाँ पर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, सॉरी जो करंट आया है इससे क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा। अब वो चुंबकीय क्षेत्र है, अब ये क्या कहता है, प्रेरण का मतलब है ये चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन होना चाहिए। शुरुआत में यहाँ पर पास में मैंने करंट को फ्लो नहीं किया, बटन ऑन नहीं किया, तो कोई भी चुंबकीय क्षेत्र नहीं था। अचानक इसके पास चुंबकीय क्षेत्र आया तो यहाँ पर आपको चुंबकीय क्षेत्र वो किसमें कन्वर्ट हो गया, प्रेरण के द्वारा यहाँ पर करंट बन गया। तो एकदम यहाँ पर ये फिक्स रहेगा, क्योंकि करंट यदि डीसी हो तो वो फिक्स रहेगा, एसी है तो यहाँ पर उसका चेंज होगा। तो चेंज होने पर ये कार्य करेगा, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र बदलना चाहिए बार बार। यदि फिक्स रहेगा तो एक बार शुरुआत में तो काम कर लेगा, डीसी हुई, वापस उसको ऑफ करके दोबारा करेंगे तो फिर इसमें धारा प्रवाहित होगी। तो एक ट्रांसफार्मर का कार्य क्या है, एक सर्किट से दूसरे सर्किट में क्या कर रहा, वो धारा को ही भेज रहा है एक सर्किट से दूसरे सर्किट में। और ट्रांसफार्मर क्या करेगा कि उसकी फ्रीक्वेंसी को बदले बिना, ट्रांसफार्मर एक तरीके से आवृत्ति को बदलता नहीं है, करंट को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में भेजेगा। साथ ही साथ एसी वोल्टेज, अब ट्रांसफार्मर एसी में कार्य अच्छा करेगा, डीसी में तो फिक्स धारा रहेगी, चेंज नहीं होगा चुंबकीय क्षेत्र, तो यहाँ पर दूसरे कोइल में कन्वर्ट नहीं, सर्किट में आपकी धारा नहीं बन पाएगी, एक दो चेंज होती नहीं रहेगी, क्योंकि यहाँ पर वैल्यू यदि फिक्स हो गई तो एक बार धारा बन जाएगी, दोबारा वो ऑफ हो जाएगी। तो इसलिए एसी ट्रांसफार्मर एक तरीके से एसी में ही काम करेगा। तो एसी वोल्टेज को ये कम या ज़्यादा कर सकता है। ट्रांसफार्मर बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है इसका क्या कार्य है, तो ये आवृत्ति को बदले बिना एसी वोल्टेज को कम या ज़्यादा कर सकता है ट्रांसफार्मर, ये इंपॉर्टेंट है। तो परस्पर प्रेरण है, म्यूचुअल इंडक्टेंस पर कार्य करता है ट्रांसफार्मर। 141 का सी करेक्ट हो जाएगा। बयासी फीसदी कैंडिडेट ने किया है। हेडलाइट में कौन से प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? हेडलाइट में दोबारा रिपीट हो गया, अवतल दर्पण का आप उपयोग करेंगे, और जो साइड मिरर रहता है उसमें उत्तल दर्पण का 142 का सी। एक निकाय के द्वारा एक समान वर्ती गति करने पर निम्नलिखित में से क्या बदलता है? एक समान वर्ती गति है, एक फिक्स वेग से हो रही है वर्ती गति, दिशा एक बार ये हो रही है, वर्ती गति में चेंज हो रही है तो दिशा बदल रही है। बाकी इसके अंदर की ओर जो बल लगता है वर्ती गति के लिए, अभिकेंद्रीय बल है केंद्र की ओर लगता है, अपकेंद्रीय बल है वो बाहर की ओर लगता है। तो ये जो भी ग्रह ग्रहों की गति रहती है, उपग्रहों की ग्रहों के चारों ओर, वो अभिकेंद्रीय बल के कारण ही हो पाती हैं। और इससे पहले आपके पार्ट चौदह में आपने बात की होगी फिजिक्स में कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना अपकेंद्रीय बल की नहीं है, तो अपकेंद्रीय बल की आप क्रीम निकालते हो दूध से, वो वाली हो जाएगी वॉशिंग मशीन में, ये काम आता है। तो 143 का सी करेक्ट है। विद्युत धारा के उत्पादन के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? विद्युत धारा बनानी है तो आप कहेंगे जनरेटर का उपयोग करेंगे जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। 144 का एक करेक्ट है। नाभिक की खोज किसने की है? अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने की है। नाभिक की खोज, ये इजी सवाल आपके लिए, अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने की थी। और उन्होंने किस प्रकार नाभिक की खोज की थी, तो रदरफोर्ड के द्वारा एक अल्फा कणों का जो उन्होंने सोने की पन्नी पर डाले थे, अल्फा कणों को पतली पन्नी पर, वो 180 डिग्री के माध्यम से कुछ विक्षेपित हुए, कुछ नहीं हुए। इस टाइप से उनके बीच में एक पॉजिटिव चार्ज वाला नाभिक इन्होंने पाया। तो नाभिक की खोज है अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने। 145 का बी करेक्ट हो जाएगा। एक परिनालिका है, परिना परिनालिका बोले तो वो हो जाएगा सोलेनॉइड, ठीक है। तो सोलेनॉइड एक तरीके से आप थ्री डी कोयल कह सकते हो, एक स्प्रिंग कहेंगे थ्री डी के रूप में जो स्प्रिंग है वही परिनालिका है, ठीक है, कोयल है एक तरीके से थ्री डी कोयल है, सोलेनॉइड है, परिनालिका। इसके अंदर एक छोर से दूसरे छोर तक जाते समय इसका चुंबकीय क्षेत्र, अब करंट फ्लो करेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र एक छोर से दूसरे छोर पर समान रहेगा, स्थिर बना रहेगा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा एक सौ छियालीस का। नेक्स्ट सवाल, किसी पदार्थ के घनत्व को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? घनत्व होता है द्रव्यमान बटा आयतन, तो द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन, इकाई आयतन कर दिया तो वो द्रव्यमान एक तरीके से घनत्व है, तो बी करेक्ट हो जाएगा एक सौ सैंतालीस का। एक मोबाइल फोन चार्जर क्या कार्य करता है? मोबाइल फोन चार्जर एक तो क्या करेगा, इसमें दो प्रकार से कार्य होता है मोबाइल फोन चार्जर का। जैसे घरों में सप्लाई रहती है वो एसी की रहती है, और एसी है अपने मोबाइल में तो एक फिक्स डीसी करंट चाहिए, वो बार बार चेंज नहीं हो, तो एसी को डीसी में जो कन्वर्ट करेगा, एक तो मोबाइल फोन चार्जर है वो एसी को डीसी में कन्वर्ट करेगा, जिसे आप रेक्टिफायर कहेंगे। इन्वर्टर है वो डीसी को एसी में करता है, दिष्टकारी है एसी को डीसी में करता है, तो यहाँ पर रेक्टिफायर के बारे में कोई बात नहीं हुई है। सेकंड क्या करता है, हमारे घरों में जो वोल्टेज है धारा का 220 वोल्टेज की धारा रहती है, क्या इतना अपना डिवाइस झेल पाएगा? नहीं। तो चार्जर क्या करता है, वही 220 वोल्टेज को ज़्यादातर जो चार्जर है वो 5 वोल्टेज में कन्वर्ट कर देते हैं। तो 220 वोल्टेज को 5 वोल्टेज में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो मैंने क्या कहा इससे पहले, जो ट्रांसफार्मर क्या होता है, आवृत्ति बदले बिना एसी वोल्टेज को कम या ज़्यादा कर सकता है। तो यहाँ पर एसी सारे एसी में जाती है पूरा कनेक्शन, तो एसी हमारे घरों में जो रहती है कनेक्शन, उस एसी वोल्टेज को फ्रीक्वेंसी बदले बिना, फ्रीक्वेंसी को चेंज किए बिना वो क्या करेगा, 200 वोल्ट को 5 वोल्ट में कन्वर्ट करेगा। तो एक तरीके से वो ट्रांसफार्मर है। साथ ही साथ स्टेप डाउन कर रहा है, वोल्टेज कम कर रहा है, तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। तो चार्जर में क्या होगा, सबसे पहले तो 220 वोल्टेज है वो 5 वोल्टेज एसी में कन्वर्ट हो जाएगी, आपको चाहिए डीसी, तो वही इसके बाद उसमें लगा रहता है ब्रिज वेव रेक्टिफायर लगा रहता है। अब रेक्टिफायर एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है तो वही ब्रिज वेव रेक्टिफायर फिर 5 वोल्ट वाली जो करंट है उसको डीसी में बदलेगा, उसके बाद फोन चार्ज हो पाएगा। तो शुरुआत ट्रांसफार्मर रहेगा, फिर रेक्टिफायर का कार्य रहता है। अगला सवाल लिखते हैं यहाँ पर, त्रिआयामी चित्रों को देखते समय, आप थ्री डी मूवी वगैरह देखते हो ना, तो वो सभी पोलराइज्ड चश्मे होते हैं। कैसे? ध्रुवीकृत चश्मे। नेक्स्ट सवाल, किसी प्रसिद्ध वैज्ञानिक ने सवाल, किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक ने सवाल उठाया, यदि समय यात्रा संभव है तो भविष्य से पर्यटक कहाँ है? अब टाइम ट्रेवल होता क्या, समय यात्रा, जैसे कि मैं आपको उदाहरण के रूप में बताऊं, समय यात्रा का मतलब या तो आप भविष्य में यात्रा करो या फिर आप पास्ट में यात्रा करो। एक ऐसा घटना भी जो बताते हैं जिसका नाम है क्या है, ग्रैंड फादर पैराडॉक्स आप कहेंगे। बहुत से वैज्ञानिक ने बताया कि यदि समय यात्रा संभव है तो ऐसा हो सकता है, एक पोता है, ठीक है, तो वो पास्ट में चला गया, समय यात्रा के द्वारा वो पास्ट में चला गया और अपने पिता का जन्म हुए उससे पहले ही, पिता जन्मे ही नहीं उससे पहले ही दादाजी की क्या कर दी उन्होंने, मान लेते हत्या कर दी। पिता का जन्म ही नहीं हुआ, पोता ने दादाजी की हत्या कर दी पास्ट में चलकर। तो ये समय यात्रा इस प्रकार आप कहेंगे संभव नहीं है, तो इसे बोलेंगे आप ग्रैंडफादर पैराडॉक्स बोल सकते हो। एक दोस्तों ट्विन पैराडॉक्स का एग्जाम में सवाल भी पूछा जाता है। अभी एक ऐसा एग्जाम में सवाल आया था ट्विन पैराडॉक्स का, जो आइंस्टीन ने एक थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, जो सापेक्षता का नियम है उन पर ही आधारित जो ट्विन पैराडॉक्स 1905 में जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, वहीं से आप आइंस्टीन का ट्विन पैराडॉक्स का मतलब ये भी एक टाइम ट्रेवल पर ही आधारित है। तो जैसे कि दो जुड़वा बच्चे हैं, दो जुड़वा बच्चे हैं, एक ने क्या किया, प्रकाश के वेग से अंतरिक्ष में यात्रा की, प्रकाश के वेग से अंतरिक्ष में यात्रा की, और कुछ समय बाद उनको लगा कि मैं तीन साल में वापस आ गया प्रकाश के वेग से यात्रा करके। लेकिन जब वो वापस आए तो उन्होंने क्या पाया, उनका जो जुड़वा भाई है उनसे बहुत ज़्यादा एज में बड़ा दिख रहा, वो बिल्कुल छोटा का छोटा रह गया है। तो टाइम ट्रेवल उन्होंने किया तो ऐसा लगा। ये अब की बात नहीं है, बहुत पहले भी ऐसा हो रहा है, मतलब इनसे संबंधित काफ़ी घटनाएँ आई हैं, महाभारत काल में भी आई हैं। एक व्यक्ति का अब नाम याद नहीं, वो स्वर्ग में गया ब्रह्मा जी मिलने, तो वापस जब पृथ्वी पर आया तो उन्होंने पाया कि काफ़ी युग बीत गए हैं, काफ़ी युग बीत गए हैं, और अभी वो वापस आए तो उनको लगा कि भाई एक दो साल लगे होंगे, लेकिन वापस आए तो टाइम ट्रेवल के अकॉर्डिंग, क्योंकि वो प्रकाश के वेग से गया है, वापस आए तो उनको लगा बहुत जल्दी आ गया, पृथ्वी पर आया देखा तो काफ़ी युग बीत गए हैं, तो टाइम ट्रेवल में कुछ ऐसा ही होता है। तो इसका विरोध किया, सवाल उठाया किस वैज्ञानिक ने, यदि समय यात्रा संभव है तो भविष्य के फ्यूचर में पर्यटक कहाँ पर है अभी भाई, फ्यूचर में वो कहाँ पर है, तो ये कहा है हॉकिंग ने, स्टीफन हॉकिंग करेक्ट हो जाएगा। ये जो उदाहरण है प्रसिद्ध ब्रह्मांड विज्ञानी स्टीफन हॉकिंग के द्वारा पोस्ट किया गया कि जिन्होंने ब्लैक होल है, टाइम मशीन जैसे विषय पर सबसे अधिक एक तरीके से खोज हासिल की थी, तो उन्होंने बताया कि समय यात्रा संभव नहीं है, और ये हो जाएगा स्टीफन हॉकिंग। 150 का डी 45 परसेंटेज कैंडिडेट ने किया है, सैंतीस ने छोड़ा है। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने दो आरोपित कणों के बीच प्रतिकर्षण के बल को नियंत्रित करने वाला सिद्धांत, वही आपके चार्ल्स के कुलाम वाला नियम हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट एक सौ इक्यावन का, कि आवेश जो बल रहता है आकर्षण या प्रतिकर्षण, दो आवेश हैं क्यू वन क्यू टू, उनकी गुणनफल के समानुपाती बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, गति का पहला समीकरण किसके बीच में संबंध बताता है? भाई ग्रुप डी 2018 में गति के पहले समीकरण, दूसरे समीकरण, तीसरे समीकरण, ये किन के मध्य संबंध बताता है, इसका सवाल पूछा गया था। गति का पहला समीकरण v बराबर u प्लस ए टी है, तो वेग और आपको समय दिख रहा है, वेग और समय के बीच में संबंध। अब जो द्वितीय समीकरण है s बराबर u t plus half A T square, तो द्वितीय समीकरण है, आप कहेंगे ये स्थिति है, स्थिति और समय, स्थिति और समय है द्वितीय समीकरण। तीसरा क्या, अब जो तीसरा समीकरण है वो डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी के मध्य संबंध बताता है, यानी जो विस्थापन और वेग के मध्य संबंध बताता है वो गति का तीसरा समीकरण बताता है। ये तीनों ही आपको पता होना चाहिए। ल्यूमेन किसकी इकाई है, ल्यूमेन का आपको पूछा है ल्यूमेन किसकी इकाई है, तो ल्यूमेन इकाई हो जाएगी यहाँ पर ज्योति फ्लक्स की। एक ज्योति तीव्रता है, ज्योति तीव्रता की आपने इकाई देखी होगी, अभी मेरे को, हाँ कैंडेला। अब ज्योति तीव्रता की इकाई कैंडेला है और ज्योति फ्लक्स की इकाई ल्यूमेन है। अब क्या ज्योति फ्लक्स अलग कैसे है ज्योति तीव्रता से? अब मैं आपको ज्योति जो फ्लक्स तीव्रता की बात करूं, जैसे आप ल्यूमिनियस इंटेंसिटी बोलेंगे, तो तीव्रता यानी कोई भी प्रकाश बीम है, प्रकाश पुंज है, कितना ब्राइट है, कितना चमकीला है, कितना उसकी तीव्रता, ऐसे आप कह सकते हो। और ज्योति फ्लक्स है, कोई भी प्रकाश स्रोत है, उनसे कितनी मात्रा में प्रकाश निकल रहा है, कितनी मात्रा है उसकी, तो मात्रा है ज्योति फ्लक्स और उसकी ब्राइटनेस कितनी है पुंज की, बीम की, वो ज्योति तीव्रता, दोनों अलग अलग है। फ्लक्स के लिए ल्यूमेन आप कहेंगे, तीव्रता के लिए कैंडेला आप इसकी यूनिट कहेंगे। तो ये आपके फ्लक्स एक सौ तिरपन का बी करेक्ट हो जाएगा। हाइड्रोलिक ब्रेक के सिद्धांत पर बता दिया भाई, बार बार क्या बताया। पास्कल का नियम एक सौ चौवन का बी करेक्ट है, पच्चीस परसेंटेज कैंडिडेट ने किया है, तो ध्यान रखिएगा। बानवे यू दो सौ अड़तीस के नाभिक में कितने प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हैं? अब देखिए इसका नाभ परमाणु क्रमांक कितना है, 92 है, यानी जेड बराबर 92 आपको दे रखा है और इसका द्रव्यमान 238 दे रखा है, ए बराबर 238 है। प्रोटॉन एक तरीके से जेड ही होता है, प्रोटॉन यानी उसमें कितने परमाणु क्रमांक हैं, तो प्रोटॉन तो बानवे होगा। अब न्यूट्रॉन कितने हैं, न्यूट्रॉन क्या होगा, द्रव्यमान में से प्रोटॉन या फिर परमाणु क्रमांक को माइनस करो, 238 में से बानवे आप माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 146, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है 155 का। और अगला सवाल देखते हैं, गहरे समुद्र में पानी का नीला रंग। अब पानी का नीला रंग है, इसमें दो घटनाएं प्रकाश की देखने को मिलती हैं। एक तो स्कैटरिंग हो रहा है, पानी का जो प्रकाश का बिखराव हो रहा है, साथ ही साथ वहाँ पर अवशोषण भी हो रहा है, तो एब्सॉर्प्शन और स्कैटरिंग ऑफ लाइट है, इनके कारण ही आपको गहरे समुद्र में पानी का नीला रंग दिखाई देता है। अब होता क्या है, समुद्र नीला ही दिखाई देता है। जब सूर्य का प्रकाश है, सफ़ेद प्रकाश पानी के अणुओं पर गिरता है तो केवल नीली रोशनी ही एक तरीके से बिखरती है। नीली क्यों बिखरती है? बाकी जो रोशनी है ना वो अवशोषित हो जाती है, ठीक है। अब नीली रोशनी की वेवलेंथ सबसे कम होती है तो वो बिखरेगी ज़्यादा, और जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा वो बहुत ज़्यादा ट्रेवल कर पाएगी, आगे चली जाएगी, नहीं बिखरेगी, तो वो आपको दिखाई नहीं देगी, अवशोषित हो जाएगी जल के द्वारा, फिर आगे गई तो। तो इस प्रकार है वो अवशोषण और बिखराव के द्वारा ही दोनों ही घटना रहती है। तो एक सौ छप्पन का स्कैटरिंग और अवशोषण दोनों ही हो जाएगा। यांत्रिक ऊर्जा किसका योग है? यांत्रिक ऊर्जा यानी स्थितिज और गतिज ऊर्जा दोनों उसमें आ रही है, इस गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा, यानी सी करेक्ट एक सौ सत्तावन का। नेक्स्ट वाला लिखते हैं, यदि किसी कार का इनिशियल वेलोसिटी 25 किलोमीटर प्रति घंटा है और 1.5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण के साथ 6 सेकंड तक त्वरित होती है तो वेग कितना होगा? एक सौ अट्ठावन का। आपको वेग पूछा है तो इजी सवाल रहेगा आपको गति का। मैं पहला समीकरण बताऊं, v बराबर u प्लस ए टी होता है, v बराबर u प्लस ए टी, v अंतिम वेग है, u प्रारंभिक वेग है। यदि किसी कार का प्रारंभिक वेग यानी u बराबर आपको 25 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है, कुछ यहाँ पर चीज़ें बदलनी पड़ेगी आपको। आ, ये मीटर पर सेकेंड है, तो ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा। त्वरण दे रखा है तो उसको बदले, इससे अच्छा है कि किलोमीटर पर घंटा को आप बदलना बदलना होगा। यही भी सेकेंड है तो इसको मीटर पर सेकेंड में कर दीजिए। 25 किलोमीटर पर घंटा है, मीटर पर सेकेंड में बदलना है। छोटी राशि है तो पाँच बटा अट्ठारह करेंगे तो 25 गुणा पाँच बटा अट्ठारह करेंगे तो छः पॉइंट नौ मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। छः पॉइंट नौ मीटर पर सेकेंड है, इसकी इनिशियल वेलोसिटी यानी यू बराबर आपको दे रखा है छः पॉइंट नौ मीटर पर सेकेंड। अब अंतिम वेग है, इसकी आपको गणना करनी है, जो वेग कितना होगा अंतिम वेग छः सेकेंड बाद, तो v बराबर होता है u प्लस ए टी। अब u बराबर छः पॉइंट नौ दे दिया है, v बराबर u प्लस ए। अब त्वरण कितना है एक पॉइंट पाँच मीटर पर सेकेंड, तो एक पॉइंट पाँच हो जाएगा, ए गुणा टी हो जाएगा। अब टी को आपको गुणा करना है जो कि छः सेकेंड है, तो ये आपकी हो जाएगा नौ, छः पॉइंट नौ और ये पंद्रह पॉइंट नौ। अब v बराबर हो गया पंद्रह पॉइंट नौ मीटर पर सेकेंड, पंद्रह पॉइंट नौ मीटर पर सेकेंड है, लेकिन आपको आंसर में किलोमीटर किलोमीटर पर घंटा वही आपको पंद्रह पॉइंट नौ है, इसको किलोमीटर पर घंटा है यानी अट्ठारह बटा पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे तो सत्तावन पॉइंट चार किलोमीटर पर घंटा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से क्या पृथ्वी के वातावरण को बनाए रखने में मदद करता है? पृथ्वी के वातावरण को उसका गुरुत्वाकर्षण बल ही बनाए रखने में मदद करता है, यानी ऑप्शन बी करेक्ट है एक सौ उनसठ का। प्राकृतिक चुंबक निम्नलिखित में से किस रासायनिक यौगिक का अयस्क है? प्राकृतिक जो नेचुरल आपको चुंबक है वो एफ थ्री ओ फोर का अयस्क है। किसका? आप कहेंगे लो ऑक्साइड कहेंगे, आयरन ऑक्साइड कहेंगे, आयरन ऑक्साइड का अयस्क है प्राकृतिक चुंबक। अब देखिए प्राकृतिक चुंबक की बात करूं, सबसे अच्छा प्राकृतिक चुंबक जो पदार्थ है वो लोड स्टोन है। क्या है? लोड स्टोन है। ये प्राकृतिक चुंबक का जो मैग्नेटाइट भी इसे कहा जाएगा वो अच्छा प्राकृतिक चुंबक का उदाहरण है, जो पहले बहुत पहले कंपास में इसका स्थान इस्तेमाल किया जाता था लोड स्टोन का। मुक्त गिरावट के दौरान किसी वस्तु के द्वारा अनुभव किया जाने वाला त्वरण क्या है? यदि फ्रीली फॉल हो रहे हो, मुक्त गिरावट हो रही, तो आपको वहाँ पर द्रव्यमान है, अनुभव वस्तु द्वारा अनुभव किया जाने वाला स्वतंत्र त्वरण स्वतंत्र है, द्रव्यमान से वो स्वतंत्र रहेगा। जब मुक्त रूप से गिरावट हो रही तो उसमें द्रव्यमान का कोई मतलब नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? जैसे आपको पता होगा जो बल रहता है गुरुत्वाकर्षण बल है F बराबर जो सार्वभौमिक नियतांक G और पृथ्वी का जो द्रव्यमान गुणा ऑब्जेक्ट का द्रव्यमान बट्टा बीच की दूरी का स्क्वायर है। अब F बराबर होता क्या है? एम ए, तो यहाँ पर m से m कट हो जाएगा। एक तरीके से जो त्वरण a है वो g और पृथ्वी के द्रव्यमान बटा आर स्क्वायर है, तो किसी वस्तु के द्वारा उसके वस्तु के द्रव्यमान यहाँ पर नहीं है तो त्वरण वस्तु के द्रव्यमान से स्वतंत्र होगा। और आप कहेंगे, मैं कहूँ आप लिफ्ट में ऊपर जाते हो ना, लिफ्ट लिफ्ट में ऊपर जाते हो तो आपका वजन आपको ज़्यादा महसूस होगा, ठीक है। अब जब नीचे आते हो तो आपका वजन आपको कम महसूस होगा। यदि वो ये लिफ्ट टूट जाए, लिफ्ट एक तरीके से उसकी रस्सी टूट जाए, तो वो आप फ्रीली फॉल करेंगे तो आपको लगेगा भाई आपका वेट है ही नहीं, शून्य हुआ, क्योंकि जो लिफ्ट का त्वरण है और आपका त्वरण है वो इक्वल हो गया वहाँ पर, और इसलिए आपको अपना वेट है वो शून्य लगेगा। तो फ्री फॉल हो रहे हो मुक्त गिरावट के दौरान आपका वेट आपको नहीं होगा, द्रव्यमान है वो शून्य रहेगा, तो उससे स्वतंत्र रहेगा। एक सौ इकसठ का सी करेक्ट है।
परमाणु द्रव्यमान इकाई किसके द्रव्यमान का एक बटा बारहवां भाग है? तो कार्बन का तो है, लेकिन कौन सा कार्बन? सिक्स सी बारह वाला कार्बन। तो परमाणु द्रव्यमान इकाई द्रव्यमान की एक बहुत छोटी इकाई है। परमाणु द्रव्यमान इकाई जो आप ए एम यू बोलते हो ना, एक ए एम यू बराबर एक पॉइंट छः छः गुणा दस की घात माइनस सत्ताईस किलोग्राम, जो कि द्रव्यमान की एक बहुत छोटी इकाई है परमाणु द्रव्यमान इकाई। और इसे आप सिक्स सी बारह, सिक्स सी बारह परमाणु के द्रव्यमान के एक बटा बारहवें भाग के रूप में परिभाषित आप कर सकते हो। किसी विशिष्ट प्रतिध्वनि को सुनने के लिए मूल ध्वनि और परावर्तित ध्वनि के बीच का समय अंतराल कम से कम कितना सेकंड होना चाहिए? सवाल नंबर एक आप फिजिक्स का देखेंगे, जो पहले पार्ट तेरह में मैंने कराया था, वो उसमें पूछा था कितने मीटर का दूरी रहना चाहिए प्रतिध्वनि इको को सुनने के लिए, जो आप खड़े हो और उससे प्रकाश स्रोत के मध्य दूरी कितने मीटर की रहनी चाहिए, तो वो दूरी रहनी चाहिए सत्रह मीटर। और ये सत्रह मीटर आया कहाँ से? वही जीरो पॉइंट एक सेकेंड से, यानी जीरो पॉइंट एक सेकेंड तक जो भी ध्वनि रहती है ना, मूल ध्वनि अपने दिमाग में बनी रहती है जीरो पॉइंट एक सेकेंड तक। यदि वही प्रतिध्वनि जीरो पॉइंट एक सेकेंड से पहले आपके पास आ गई तो आपकी मिक्स हो जाएगी मूल ध्वनि के साथ, आप इको नहीं सुनाई देगा। तो जीरो पॉइंट एक सेकेंड का गैप होना चाहिए। अब ध्वनि की स्पीड आप अमूमन मानते हो तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस ये उसका आप यदि मैं निकालूं दूरी कितनी रहनी चाहिए, दूरी बराबर चाल गुणा समय, समय जीरो पॉइंट एक है तो यही हो जाएगा चौंतीस है। अब चौंतीस आने जाने की डिस्टेंस है, एक और डिस्टेंस है सत्रह मीटर, सत्रह मीटर की डिस्टेंस रहनी चाहिए जो भी ध्वनि स्रोत हैं और श्रोता के मध्य हैं। यदि इको को सुनना है तो जीरो पॉइंट एक सेकंड के बाद ही सुनाई देगा। एक सौ तिरसठ का बी करेक्ट हो जाएगा। चार सौ किलोग्राम द्रव्यमान की बंदूक की समय की गणना कीजिए जब ये जीरो पॉइंट पच्चीस मीटर पर सेकंड के वेग से प्रतिक्षेपित होती है। चार सौ किलोग्राम द्रव्यमान की बंदूक की समय की गणना, समय क्या होता है? द्रव्यमान गुणा वेग। अब द्रव्यमान है वो चार सौ, वेग है जीरो पॉइंट पच्चीस, जीरो पॉइंट पच्चीस से एक बटा चार कहूँगा, चार से भाग दूंगा तो सौ हो जाएगा। अब सौ तो आप कहेंगे सभी में, तो उस संवेग का क्या पूछा है? संवेग है, संवेग का मात्रक क्या होता है? द्रव्यमान यानी किलोग्राम वेग मीटर पर सेकंड, किलोग्राम मीटर पर सेकंड, ये वाला बी करेक्ट हो जाएगा एक सौ चौसठ का। किरचॉफ का संधि नियम किसका परिणाम है? किरचॉफ का संधि नियम है विद्युत आवेश के संरक्षण का परिणाम है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। किरचॉफ का जो जंक्शन वाला नियम है, यानी जितना विद्युत आवेश आ रहा है, विद्युत धारा है वो प्रवेश कर रही है इनपुट, उतनी ही बाहर जाने वाली कुल विद्युत धारा के बराबर होगी। ये किरचॉफ का जंक्शन का नियम कहता है। तो ऑप्शन आवेश संरक्षण का नियम करेक्ट हो जाएगा। तो ये हो गया आपके पार्ट पंद्रह कंप्लीट, जिसमें आपने पचास के आसपास सवाल देखे हैं, जिसमें काफ़ी न्यूमेरिकल भी थे, इंपॉर्टेंट आपने कुछ यहाँ पर कंसेप्ट जाना है जो आने वाले ग्रुप डी एग्जाम से काफ़ी फायदेमंद होने वाला है। वीडियो लाइक आए तो आप, वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कर लेना और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। मिलते हैं नए पार्ट के साथ। जो भी कैंडिडेट अभी तक मॉक टेस्ट सीरीज से नहीं जुड़े तो टेक्स्ट बुक पर जाकर आप TTGK Coupon Code यूज़ करते हुए एक सौ पच्चीस रुपये का डिस्काउंट लेकर अभी से डेली प्रैक्टिस करना स्टार्ट कीजिएगा। धन्यवाद।